हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम 2024 का जो हिंदी का पेपर वायरल है, इस पेपर के यहाँ पे संपूर्ण हल देखेंगे। आप पूरा पेपर पहले देख लीजिए कि देखिए आपके सामने संपूर्ण पेपर है, इसका संपूर्ण हल कराने वाले हैं और साथ में आप सभी को ये डिटेल में जो सॉल्यूशन कराएंगे कि आपको संदर्भ कैसे लिखना है, बोर्ड के एग्जाम में कैसे आंसर लिखना है, कॉपी कैसे लिखना है, सभी आपको आंसर आप सभी को डिटेल में बताने वाले हैं। ठीक है, तो आप वीडियो को बस लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आप सभी को जो 22 फरवरी से बोर्ड का एग्ज़ाम स्टार्ट होगा, जिसमें आपका पहला पेपर हिंदी का होने वाला है। आप इस हिंदी का पेपर को यदि आप 21 फरवरी को भी देख के चले जाते हैं तो इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। तो आप वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा, आपको पूरे पेपर का संपूर्ण हल करके बताएंगे और साथ में आपको ये भी बताते चलेंगे कि बोर्ड के एग्ज़ाम में आपको हिंदी की कॉपी कैसे लिखा जाता है और किन गलतियों पर आप ध्यान देंगे। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने जो हिंदी का पेपर है ये सेट है डी ए। ठीक है, देखिए समय मिलेगा आप सभी को, इतने पेपर कराए हैं, आप सभी को इसके समय कितना मिलता है, कितना पूर्णांक रहता है, इसमें क्या निर्देश दिए जाते हैं, सब आप सभी को बता चुके हैं और आप सभी को पता भी चल गया होगा। देखिए समय रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय रहता है और पूर्णांक जो रहता है टोटल सत्तर नंबर का रहेगा। यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए जाते हैं, ये निर्देश आप सभी को पहले से पता है। इसके मुख्य पॉइंट जो निर्देश होते हैं जो आपको जानना जरूरी है उसी के बारे में आप सभी को बताते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है कि इसमें दो खंड होंगे, खंड अ और खंड ब में विभाजित होगा प्रश्न पत्र। खंड अ में बीस बहुविकल्पी प्रश्न होगा जिसका उत्तर ओ एम आर सीट पर देना होता है। खंड अ में जितने भी ओ एम आर सीट पर उत्तर देते हैं, यदि एक बार उत्तर दे देते हैं तो दोबारा उस पर आप काट पीट या इरेजर का प्रयोग नहीं करना रहता है, तो इसीलिए आप ओ एम आर सीट को बहुत ध्यान से भरिएगा। खंड ब में पचास अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहता है। ठीक है, ये मुख्य पॉइंट जो निर्देश थे आप सभी पहले जानते हैं, फिर भी आप सभी को बताने का प्रयास किए हैं। चलिए सीधे प्रश्न को हल करते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है खंड अ, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न आपका है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक हैं। देखिए प्रत्येक प्रश्न के सामने उसका लिखा रहेगा कि कौन सा कितने अंक का प्रश्न है। ठीक है, तो पहला प्रश्न है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा ए, शुक्ल युग के थे। देखिए इसको याद कैसे करेंगे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल, यहाँ पे शुक्ल लिखा है तो आप शुक्ल से याद रख सकते हैं कि ये शुक्ल युग के लेखक थे। इस तरह ट्रिक भी आप बना सकते हैं। फ्रेंड्स जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।
आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल है कि गबन की विधा है, यानी गबन की विधा क्या है? तो गबन क्या है आप एक प्रकार का, तो गबन एक प्रकार का उपन्यास है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए तीसरा नंबर का कि कंकाल के लेखक कौन है? तो कंकाल के लेखक आप सभी को पता होगा कि कंकाल के लेखक कौन है, तो जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही होगा कि कंकाल के जो लेखक है जयशंकर प्रसाद जी हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आपका है चौथा नंबर का कि कलम का सिपाही कृति है, यानी कलम का सिपाही किसके द्वारा लिखा गया है, आप सभी को बताना है। तो कलम का सिपाही जो है अमृत राय के द्वारा लिखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। पांचवा नंबर का सवाल देखिए कि शुक्ल युग की समय अवधि है, यानी शुक्ल युग की समय अवधि क्या है, किसके बीच में शुक्ल युग माना जाता है? तो 1919 से लेकर 1938 तक के बीच का जो समय होता है शुक्ल युग माना जाता है। तो देखिए 1919 से लेकर 1938, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि शुक्ल युग की समय अवधि क्या है, 1919 ईस्वी से लेकर 1938 तक हो। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए छठवां नंबर का कि साकेत रचना है, यानी साकेत किसके द्वारा लिखा गया है? तो देखिए साकेत जो है आपका लिखा गया है मैथिली शरण गुप्त के द्वारा। किसके द्वारा लिखा गया है? मैथिली शरण गुप्त के द्वारा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा कि साकेत मैथिली शरण गुप्त के द्वारा लिखा गया है। अगला देखिए सातवां नंबर का सवाल क्या है आपके सामने। सातवां नंबर का देखिए, महादेवी वर्मा कवयित्री हैं, यानी आपको बताना है कि महादेवी वर्मा किस युग की कवित्री है, यानी कि प्रगतिवाद युग की है, द्विवेदी युग की है, छायावाद युग की है या प्रयोगवाद युग की है। देखिए इसमें जो महादेवी वर्मा जी हैं ये एक छायावाद युग की कवित्री हैं। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है आठवां नंबर का कि गंगा लहरी रचना है, यानी गंगा लहरी किसके द्वारा लिखा गया है आपको बताना है। तो देखिए इसका क्या हो जाएगा आपका कि यहाँ पे दिया है पद्माकर जी दिया है, बिहारी जी, भूषण जी या मतीराम। देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? मतीराम। इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। जिसे मतीराम को ही क्या कहा जाता है, इसका सही देखिए इसको याद रखिएगा पंडित जगन्नाथ मतीराम ना, इसका पूरा नाम क्या है इनका? तो पंडित जगन्नाथ, क्या लिखेंगे? जगन्नाथ, पंडित जगन्नाथ। ठीक है, तो गंगा लहरी किसके द्वारा लिखा गया? पंडित जगन्नाथ के द्वारा लिखा गया, ठीक है, या मतीराम। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? पंडित जगन्नाथ, याद रखिएगा आप लोग। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
उन्नीस नौ नंबर का सवाल देखिए कि आधुनिक काल की समय अवधि मानी जाती है, यानी आधुनिक काल का समय काल क्या है? तो आधुनिक काल का समय आप सभी को पता है कि अट्ठारह ईस्वी से लेकर अब तक का जो समय माना जाता है आधुनिक काल के समय के अंतर्गत आता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए दसवां नंबर का क्या है आपका कि महादेवी वर्मा की रचना नहीं है। अब यहाँ पे बताना है कि महादेवी वर्मा की रचना कौन सा नहीं है। तो ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के ही इसका आंसर आप लोग दीजिएगा। यहाँ पे लिखा है निहार, सांध्य गीत, युगांत या दीपशिखा। तो महादेवी वर्मा की जो रचना नहीं है वो युगांत है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जबकि निहार हुआ, सांध्य गीत हुआ, दीपशिखा, ये महादेवी वर्मा के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, अगला नंबर देखिए ग्यारह नंबर का कि हास्य रस का अस्थायी भाव है, यानी हास्य रस का अस्थायी भाव क्या है? तो आप सभी को पता है कि हास्य रस का अस्थायी भाव जो होता है हास्य होता है, जिसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। आपका अगला नंबर का सवाल है देखिए यहाँ पे कि पीपर पात सरिस मंडोला उपर्युक्त में आपको अलंकार बताना है कि पीपर पात सरिस मंडोला में कौन सा अलंकार है। यहाँ पे आपका जो अलंकार है उपमा अलंकार है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही होगा। इसे याद भी रखिएगा कि पीपर पात सरिस मंडोला में कौन सा है? उपमा अलंकार है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए तेरह नंबर का सवाल क्या है कि सोरठा छंद के चरण होते हैं, यानी सोरठा जो छंद है उसमें कितने चरण होते हैं? तो कितने चरण होते हैं? चार चरण होते हैं। तो सोरठा पूछे या रोला पूछे, उसमें पूछे चरणों की संख्या, तो टोटल कितने चरण होते हैं? चार चरण होते हैं। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर का देखिए क्या सवाल है, चौदह नंबर का देखिए कि उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। तो उपसर्ग का मतलब होता है जो शब्द दिया रहता है उसके प्रारंभ में कौन सा शब्दांश जुड़ा होता है वो क्या कहलाता है? उपसर्ग कहलाता है। यहाँ पे देखिए उपदेश में देखेंगे तो क्या जुड़ा है आपका? उप जुड़ा है ना, उप प्लस देश हो जाएगा। इसका संधि विच्छेद करेंगे तो उप प्लस देश हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या जुड़ा? उप जुड़ा है। तो यहाँ पे उपसर्ग क्या हो जाएगा? उप हो जाएगा। इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए प्रत्यय के भेद हैं, प्रत्यय के कितने भेद हैं? दो भेद होते हैं। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर के देखिए कि हानि और लाभ में समास होता है। देखिए आप इसे याद रखिएगा, हानि और लाभ, जब इस प्रकार डैश देता है और लिखता है हानि और लाभ, माता और पिता, इसमें पूछता है समास, तो इसमें जो समास होता है आपका द्वंद्व समास होता है। इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि हानि और लाभ में कौन सा समास है? तो द्वंद्व समास से। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला सवाल है आपका कि मछली का पर्यायवाची है। तो आप सभी को कई बार ये प्रश्न बता चुके हैं कि मछली का पर्यायवाची क्या होता है? मीन होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला देखिए आपका अट्ठारह नंबर का सवाल है, यद्यपि में कौन सी संधि है, यानी यहाँ पे बताना है कि जो यद्यपि है उसमें कौन सी संधि है। तो आप एक ही चीज़ याद रखिएगा कि जैसे आधा त आ जाए या यद्यपि यद्यपि कहे, ठीक है, तो इस प्रकार के जो शब्द होते हैं उसमें जो संधि होता है हमेशा यण संधि होता है। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आपसे इत्यादि पूछे, जैसे इस प्रकार से लिख के पेपर में बहुत पूछता है इत्यादि, और पूछता है इसमें कौन सी संधि है, इसमें बताइएगा यण संधि, या इसके अलावा पूछता है प्रत्येक, प्रत्येक में कौन सी संधि है तो बताइएगा यण संधि। देखिए आधा त है ना, आधा त, इस प्रकार से जब आता है तो यहाँ पे यण संधि ही होता है। अगला सवाल देखिए आपका उन्नीस नंबर का है कि मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन रूप क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए आपका मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति में बहुवचन रूप बताना है तो क्या हो जाएगा इसका, तो ये होता है मधुनी। क्या होता है, मधुनी। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आप क्या है सवाल बीसवां नंबर का कि पठिताम धातु का वचन एवं पुरुष बताना है। तो पठिताम में आप बताइए कि कौन सा पुरुष है और कौन सा वचन है। तो पठिताम में जो आपका होता है कि प्रथम पुरुष होता है, द्विवचन होता है, जिसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए अभी स्टार्ट होता है आपका खंड ब, जिसमें वर्णात्मक सभी प्रश्न रहेंगे। चलिए चलिए उन सभी प्रश्नों को देखते हैं और इसका पूरा डिटेल आपको आंसर बताने वाले हैं, ठीक है। देखिए प्रश्न नंबर खंड ब का प्रश्न नंबर पहला क्या है आपका, निम्नलिखित यहाँ पे गद्यांश पर आधारित दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना रहता है। ये छः नंबर का आपका प्रश्न रहता है, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का रहता है, तीन प्रश्न इससे पूछता है। यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा आपको क्या करना रहता है, वाक्य को पढ़ना रहता है। वाक्य को पढ़ने के बाद इसका उत्तर देना रहता है। देखिए अथवा में यहाँ पे नीचे देखिए यहाँ पे क्या है कि इसमें संदर्भ लिखना रहता है और रेखांकित अंश की व्याख्या या इसमें लेखक के अनुसार हमारा अस्तित्व के किस कारण से आज ही आज भी कायम है, इसका आंसर दीजिए। या इसके अलावा अथवा में लिखा है ये। अब देखिए इसको क्या करते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है। पढ़ने के बाद देखना है कि ये इसमें आपको क्या करना है, तो इस वाले जो गद्यांश देता है इस गद्यांश में आपसे तीन प्रश्न पूछता है। उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना रहेगा, रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहता है, व्यक्ति एक दूसरे की ओर क्या देखकर आकर्षित होते हैं। देखिए यदि आपको ऊपर वाला प्रश्न आ रहा है तो ऊपर वाला का आंसर दीजिए, नीचे अथवा के बाद आ रहा है तो अथवा वाला का आंसर दीजिए। चलिए आपको अथवा वाला प्रश्न को देखिए कैसे बोर्ड के एग्जाम में लिखना है, कैसे संदर्भ लिखना है और कैसे रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, आपको बताते हैं। देखिए जब आप कॉपी पे प्रश्न लिखिएगा तो देखिए कैसे लिखना है, ध्यान दीजिए। पहले सबसे ऊपर लिख लीजिएगा खंड ब, वर्णात्मक प्रश्न है तो यहाँ पे एक दो लाइन छोड़ के वर्णात्मक प्रश्न लिखिएगा। अब एक लाइन छोड़ के लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या, यानी पहला आपको प्रश्न कर रहे हैं तो आप पहला जब करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या वन। अब प्रश्नोत्तर संख्या वन लिखने के बाद यदि आप अथवा कर रहे हैं तो कोष्टक बना के बगल में अथवा लिख लीजिएगा। जिस आप गद्यांश को करेंगे उस गद्यांश को स्टार्टिंग का दो, एक दो शब्द यहाँ से लिख लीजिएगा और लास्ट का एक दो शब्द यहाँ पे लिख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे लिखे हैं, आप ध्यान से देखिए, यह कोई बात डॉट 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 करके उत्साही लास्ट वाला जो शब्द रहेगा एक दो शब्द लिख दीजिएगा, जिससे जो एग्जामिनर रहेगा देखेगा ये समझ जाएगा कौन सा आप गद्यांश किए हैं, ठीक है।
अब देखिए इसका संदर्भ लिखना रहता है, संदर्भ कैसे लिखेंगे, तो पहले तो आप जब इस गद्यांश को पढ़ेंगे तो आपको जब देखिए यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव और रुचि के लोग में ही मित्रता होता है। आपको इस गद्यांश में ही आपको पाठ का नाम पता चल जाएगा, कौन से पाठ से लिया गया है, तो मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। तब ये मित्रता किसके द्वारा लिखा गया है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा लिखा गया है। अब देखिए इसका गद्यांश लिखना है, पहले का आंसर लिखना है। देखिए कैसे लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, लिखिएगा पहला, यहाँ पे लिखिएगा संदर्भ। और देखिए चाहे संस्कृत का गद्यांश लिखना हो, चाहे पद्य का लिखना हो, चाहे गद्य का, सबका संदर्भ एक ही तरह से, एक संदर्भ याद रखेंगे तो सबका इसी तरह से लिख लेते हैं। बस पाठ का नाम और जो लेखक होते हैं उनका नाम बस चेंज होता है और लिखने का तरीका यही होता है। देखिए लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के हिंदी के मित्रता, पाठ का नाम यदि लिखते हैं तो उसे ब्लैक पेन से लिखिएगा जिससे एग्जामिनर का नजर इसी पे पड़े। मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। इस तरह बोर्ड के एग्जाम में यदि लिख लेते हैं तो आपको जो एग्जामिनर रहता है इस पर तुरंत दो नंबर देगा और अगले प्रश्न पे चला जाएगा। देखिए सेकंड नंबर इसका रेखांकित अंश की व्याख्या करना है तो यहाँ एक लाइन छोड़ के लिखिएगा सेकंड, यहाँ पे लिखिएगा रेखांकित अंश की व्याख्या, हेडिंग डालिएगा। और जो यहाँ पे आपका गद्यांश दिया है रेखांकित, इसको अपने शब्द में लिखना है। क्या दिया है यहाँ पे कि समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। अब इसका देखिए कैसे आप व्याख्या करेंगे, लिखेंगे कि लेखक का कहना है कि एक समान रुचि व स्वभाव के लोगों में ही मित्रता नहीं हो सकती, बल्कि समाज में इसके विपरीत दो विभिन्न दृष्टिकोण रखने वाले व्यक्तियों में भी मित्रता हो सकती है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना रहता है, लिखना रहता है, ठीक है। इसके अलावा देखिए इसमें और लिख सकते हैं आप कि देखने को मिलती है, व्यक्ति चाहता है कि जो गुण, ठीक है, उसमें नहीं है, उन्हीं गुणों से युक्त व्यक्ति से मित्रता बढ़ाई जाए, जिससे जीवन में कठिन समय आने पर वह उनसे सहायता व मार्गदर्शन प्राप्त कर सके। इस तरह क्या करेंगे, रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे, तुरंत एग्जामिनर देखेगा और दो नंबर देके आगे बढ़ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है इसमें, तीसरा नंबर का है कि व्यक्ति एक दूसरे की ओर क्या देखकर आकर्षित होता है। इसके बारे में देखिए आप कैसे लिखेंगे, इसका आंसर क्या होगा, तीसरा नंबर डालिएगा, लिखिएगा प्रस्तुत गद्यांश के अनुसार व्यक्ति समाज में विभिन्नता देखकर ही एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। यानी दो व्यक्तियों में विभिन्नता होती है तभी वो एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं और एक दूसरे के मनों के विचारों को जानने का प्रयास करते हैं। इस प्रकार से अपने शब्दों में लिखने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। अब चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं कि आपके बोर्ड के एग्जाम में कैसा प्रश्न आने वाला है।
देखिए आपका दूसरा नंबर आता है पद्यांश से संबंधित आधारित प्रश्न होता है, ये भी आपका छः नंबर का होता है। यहाँ पे आपको पद दे देता है, देखिए यहाँ से लेके यहाँ पद पद दिया है। चलिए इसके प्रश्न को देखते हैं कि प्रश्न कैसा पूछा है, ठीक है। और एक चीज़ बता दें फ्रेंड्स कि ये जो पद्यांश है आपको पहले से करा चुके हैं, आपको चलिए बताते हैं, ठीक है। पहले देख लीजिए प्रश्न कैसा पूछा है। देखिए आपका पद्यांश वही है, यहाँ तक पद्यांश कंप्लीट होता है। इसमें भी आपको क्या करना रहता है, संदर्भ पूछता है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना होता है और मधुकर शब्द का आपको अर्थ लिखना है। यदि लिखते हैं तो दो नंबर, दो नंबर और दो नंबर, टोटल छः नंबर इस पर मिलता है। अब देखिए इसके अलावा अथवा में भी प्रश्न दिया रहता है। अथवा में यदि ऊपर वाला प्रश्न आ रहा है तो कीजिएगा, अन्यथा आप अथवा वाला कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे अतुलनीय जिसके प्रताप का साक्षी है प्रत्यक्ष दिवाकर, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक आपको क्या करना है, पूरे पद्यांश को पढ़ना है। पढ़ने के बाद इसमें भी आपसे संदर्भ पूछता है, रेखांकित अंश की व्याख्या पूछता है, उपर्युक्त पद्यांश में किसकी महिमा का वर्णन किया गया है, यानी प्रत्येक क्वेश्चन, ये भी दो नंबर का है, ये भी दो नंबर का है, ये भी दो नंबर का है, टोटल छः नंबर का है। आपको यहाँ पे अथवा वाला प्रश्न करके बताते हैं। आपको जो पहले वाला ऊपर वाला पैराग्राफ था आपको पहले करा चुके हैं, यदि नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। आपको यहाँ पे अतुलनीय जिसके प्रताप का साक्षी है प्रत्यक्ष दिवाकर घूम घूम कर देख चुका है, इसका आपको बताते हैं कि कैसे आंसर लिखना है। देखिए यहाँ पे पहले लिखना है कि आपको संदर्भ लिखना है। देखिए आपको क्या करना है, जैसे बताए हैं कि पहले यहाँ पे लिख लीजिएगा अतुलनीय, यानी कि एक शब्द, इस पद्यांश का एक शब्द स्टार्टिंग का एक दो शब्द लिख लीजिएगा और लास्ट का यहाँ पे एक दो शब्द लास्ट में लिख दीजिएगा डॉट डॉट करके इस तरह, जिससे एग्जामिनर ये समझ जाए कि आप कौन सा पद्यांश का आंसर दे रहे हैं, ठीक है। ये लिखना जरूरी है। अब देखिए पहले का संदर्भ लिखना है, संदर्भ देखिए कैसे लिखेंगे, अभी आप सभी को बताएं। लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड के, ठीक है, स्वदेश प्रेम नामक पाठ से लिया गया है, ठीक है। इसके कवि कौन से हैं, राम नरेश त्रिपाठी जी हैं, इस तरह लिखना है आपको, ठीक है। फिर देखिए आपको क्या करना रहता है कि जो यहाँ पे दिया है, जहाँ पे अंडरलाइन रहता है उसी का आपको व्याख्या करना रहता है। जैसे अगणित बार सुन चुका है नभ, जिनका विजय घोष रण गर्जन। देखिए नभ मतलब आकाश होता है, गर्जन मतलब गर्जना होता है। इसका देखिए कैसे आप व्याख्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या लिखिएगा। कवि का कहना चाहता है कि यह आकाश भी हमारे पूर्वजों की विजय घोषों और युद्ध की गर्जनों को उनके बार सुन चुका है, है ना, गर्जनों को उनके बार सुन चुका है। इस तरह आपको क्या करना है, व्याख्या करना है। फिर इसमें तीसरा प्रश्न आपसे कह रहा है कि उपयुक्त पद्यांश में किसकी महिमा का वर्णन किया गया है। यहाँ लास्ट में तीसरा नंबर लिखेंगे कि पद्यांश में कवि ने अपने पूर्वजों की महिमा का वर्णन किया। किसका किया है, तो अपने पूर्वजों की महिमा का वर्णन किया है। इसका इस प्रकार से आप आंसर देना रहेगा बोर्ड के एग्जाम में। सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए, ठीक है।
अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न है, तीसरा नंबर का ध्यान दीजिए क्या है। तीसरा नंबर का देखिए पाँच नंबर का पूछता है कि दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना रहता है। यहाँ भी क्या करना है, संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है। ये आपको संस्कृत में यहाँ से देता है तो पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक वाक्य को पढ़ना है। पढ़ने के बाद इस पर संदर्भ लिखना है और क्या लिखना है, हिंदी में अनुवाद करना है। तो देखिए ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायाश केंद्रस्थली, ठीक है, इत एवं संस्कृत वांग्मयस्य संस्कृतस्य आलोक्य सर्वत्र प्रस्तुत। तो इस प्रकार से पढ़ेंगे तो अब ये किस पार्ट से लिया गया है, तो वाराणसी से लिया गया है। देखिए इसका संदर्भ कैसे आप बोर्ड के एग्जाम में लिखेंगे। देखिए पहले नंबर तो यहाँ पे लिख लीजिएगा कि ऐसा नगरी डॉट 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 करके भाषायाम करित है। इसका मतलब होता है कि आप तो कौन सा गद्यांश वाला कर रहे हैं। देखिए संदर्भ कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक के संस्कृत खंड में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। इस तरह आप इसका संदर्भ लिख लीजिएगा, दो नंबर तुरंत इस पर मिलेगा। रेखांकित अंश की व्याख्या करने का मतलब कि इसका हिंदी में अनुवाद करना है। देखिए हिंदी में अनुवाद कैसे करेंगे, लिखा है ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायाश्च केंद्र स्थल अस्ति, ठीक है, यानी देखिए यह ऐसा मतलब होता है यह नगर, ठीक है, भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। देखिए इस पूरे लाइन की व्याख्या कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए आप सभी के लिए व्याख्या करके लिखे हैं। देखिए इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा, यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृत का प्रकाश चारों ओर फैला है। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यही आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था। वह उनके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ कि उसने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में करवाया। इस तरह अपने शब्दों में इसका हिंदी में अनुवाद करेंगे, ठीक है। तो देखिए जैसे लिखा है बस इसी तरह आपको अपने शब्दों में व्याख्या करना रहता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए उसी प्रश्न को अथवा में भी पूछा है आपसे, अगला गद्यांश दिया है संस्कृत में, इसका संदर्भ या हिंदी में अनुवाद, दोनों प्रश्नों में से जिसका आंसर आता है आपको लिखना रहता है। आपको एक प्रश्न करा चुके हैं, इस प्रश्न को भी तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न कैसा आता है। अगला नंबर का देखिए प्रश्न यहाँ पे चार नंबर का कि दिए गए संस्कृत पद्यांश, अब गद्यांश दिया था अब पद्यांश दे रहा है कि पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना रहता है, ये भी आपका पाँच नंबर का रहता है। यहाँ भी दो प्रश्न देता है अथवा करके, तो जिस दोनों में से जिसका आंसर आपको आता है बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा। चलिए आपको ये वाला प्रश्न हल करके बताते हैं कि आप बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखेंगे। उत्तरम यत् समुद्रस्य हिमाद्रश्च दक्षिणम वर्षम तद भारतम नाम भारती यत्र संतति। इसका हिंदी में अनुवाद और संदर्भ कैसे लिखेंगे, किस पार्ट से लिया गया है, ये सभी आपको बताने वाले हैं। पहले आप स्टार्टिंग में लीजिए उत्तरम यत डॉट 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 करके संतति जैसे बताएं उत्तर लिख लीजिएगा। यहाँ आप लिखिएगा संदर्भ। देखिए संदर्भ कैसे लिखना है, कि प्रस्तुत श्लोक या प्रस्तुत पद्यांश लिख सकते हैं, दोनों में से कोई एक शब्द लिख सकते हैं। प्रस्तुत श्लोक संस्कृत खंड से वीर वीरेण पूज्यते, यानी किस पाठ से लिया गया है, वीर वीरेण पूज्यते नामक पाठ से लिया गया है। इसका हिंदी में अनुवाद कैसे आपको करना है, हिंदी में अनुवाद करेंगे, जो समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में स्थित है, ठीक है, वह भारत नाम का देश है जहाँ की संतान भारती है। तो यहाँ पे इन शब्दों का क्या करना था, आपको हिंदी में अनुवाद करना था, ठीक है, ये आप हिंदी में इस तरह अनुवाद कर, कर लीजिए, ठीक है। अथवा वाला छोड़ देंगे, दोनों प्रश्नों में से एक ही करना है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न आता है, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर देना रहता है। एक प्रश्न करना है, तीन नंबर का रहेगा। ये प्रश्न आपको बार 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 बताते हैं कि जिस जिला में पढ़ते हैं उस जिला में आपको खंड काव्य स्कूल में पढ़ाया जाता होगा, वही वाला आपको खंड काव्य क्या करना है, हल करना रहता है। और सभी जितने भी खंड काव्य रहते हैं आपको छोड़ देना रहता है। जैसे यहाँ पे क वाला देखिए, मुक्ति दूत खंड काव्य, जितने भी गाजीपुर के छात्र होंगे वो क्या करेंगे, मुक्ति दूत आप हल करेंगे, ठीक है। देखिए मुक्ति दूत खंड काव्य के आधार पर गांधी जी ने चरित्र चित्रण करना, यहाँ पे दो प्रश्न पूछता है, इन दोनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना है, दोनों नहीं करना रहता है। जैसे गांधी जी का चरित्र चित्रण याद है तो इसे कीजिएगा, एक प्रश्न को छोड़ दीजिएगा, ठीक है। यदि आपको सेकंड वाला आ रहा है तो सेकंड वाला आप कर लीजिएगा, ठीक है। इस प्रश्न को आप जरूर तैयार करके जाइएगा, हंड्रेड परसेंट हर साल बोर्ड के एग्जाम में ये खंड काव्य आता है। इसके अलावा जितने भी खंड काव्य आगे दिखा रहे हैं आप सभी को, जिस जिला में जो पढ़ाया जाता होगा उसका आंसर आपको देना रहेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे खंड काव्य आप देख सकते हैं, जितने भी खंड काव्य आप सभी को दिखा दिए हैं, ये सभी जिस जिला में जो पढ़ाया जाता है उसमें से आप तैयार कर लीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट खंड काव्य है जो आपके बोर्ड के एग्जाम में एकदम फिक्स रहता है ये प्रश्न, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का प्रश्न आता है जो पाँच नंबर का रहेगा, और ध्यान से इस प्रश्न को तो एकदम तैयार करके जाइएगा। दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय, अब क्या करना है कि लेखक का नाम दिया, उनका जीवन परिचय लिखना है और साथ में उनकी रचनाएं लिखना है। यहाँ पे आपको तीन लेखकों का नाम देगा, तीन में से एक का करना है। चलिए एक का आपको बताते हैं कि आप बोर्ड के एग्जाम में इसका आंसर कैसे लिखेंगे। यहाँ पे आप सभी को बताते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय आप बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय है। बोर्ड के एग्जाम में जैसे लिखे हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा। पहले आप इस तरह को एक कोष्टक में इसका संक्षिप्त परिचय लिख लीजिएगा कि संक्षिप्त परिचय उनका क्या है, मतलब नाम लिख लीजिएगा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, जन्म कब हुआ था अठारह सौ चौरासी, जन्म स्थान क्या है? तो बस्ती जिला अगोना गांव, उत्तर प्रदेश। पिता का नाम क्या है? चंद्रबली शुक्ल। मृत्यु कब हुआ? तो 1941 में। थी इनका कुछ संक्षिप्त परिचय इस तरह लिख सकते हैं और लिख लिखेंगे तो एग्जामिनर इसे ही देख के नंबर दे देगा आपको ना, तो आप इसको संक्षिप्त परिचय बोर्ड के एग्जाम में जरूर लिखिएगा। फिर इसके बाद अब जीवन परिचय इनके बारे में देखिए कैसे लिखना है। लिखना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अट्ठारह सौ चौरासी, जो सन आएगा इसे क्या कीजिएगा, ब्लैक पेन से लिख लीजिएगा। बस्ती जिले के अगोना गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। इंटरमीडिएट में आते ही इनकी पढ़ाई छूट गई। ये सरकारी नौकरी करने लगी, लेकिन कुछ समय के बाद मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला अध्यापन अध्यापक हो गए। बहुत कम कम शब्दों में लिखे हैं, इसे आप एक बार लिख लीजिए और इसे ही बस बोर्ड के एग्जाम में लिख के चले आइएगा। बाद में स्वयं हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृति, उर्दू, फारसी आदि का ज्ञान प्राप्त किए। काशी नगरी प्रचारणी सभा से जुड़कर शब्द सागर के सहायक संपादन का कार्य भार संभाला। शुक्ल जी के निबंध, आलोचना, कविता आदि के क्षेत्र में सर्वोपरि आस्था है। श्वास का दौरा पड़ने के कारण 1941 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। अब देखिए रचना, इतना तो इनका जीवन परिचय है। अब आपको क्या करना रहता है, रचना लिखना रहता है। रचना में जो आपको दो तीन चार पाँच याद है बस उसे ही आप क्या कीजिएगा, लिख दीजिएगा। देखिए रचना है कि उनका निबंध चिंतामणि है, विचार विचार विधि है, आलोचना रसमीमांसा, त्रिवेणी, सूरदास, संपादक में तुलसी ग्रंथि, जायसी ग्रंथ ग्रंथि, आनंद कादम्बिनी आदि। इतना आप लिखेंगे, जैसे लिखें इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम लिख दीजिएगा। आपको एग्जामिनर इस प्रश्न पे पूरा टोटल पाँच नंबर का प्रश्न है तो पाँच नंबर एकदम देता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का जो प्रश्न है खा वाला, कि दिए गए कवि, देखिए यहाँ कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचना लिखना है, यह भी आपका पाँच नंबर का रहता है, ठीक है। तो इन प्रश्नों को तो तैयार कर लीजिए, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न है, आ, मतलब पहला है कि तुलसीदास, सुभद्रा कुमारी चौहान, बिहारी, इन तीनों में से जिसका आपको आता है उसका बोर्ड के एग्जाम में लिख सकते हैं। आप सभी को चलिए लिख के बताते हैं कि तुलसीदास का जीवन परिचय बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे पहले नंबर लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या छः का ख लिखिएगा, यानी कि छः का, देखिए ख, छठवें नंबर का कौन सा प्रश्न है, ख वाला है, यहाँ ख लिख दीजिएगा। अब यहाँ पे लिख लीजिएगा जीवन परिचय और यहाँ पे लिखिएगा किसका लिखना है, पहले नंबर तुलसीदास का लिखना है तो तुलसीदास। एक पेज पे क्या कीजिएगा, पहले संक्षिप्त परिचय लिखिएगा कि उनका संक्षिप्त परिचय क्या है। जैसे जन्म सन 1532 ईस्वी में हुआ, उनकी मृत्यु कब हुई थी, सन 1623 ईस्वी में हुआ था। उनका जन्म स्थान कहाँ पे है, तो राजापुर चित्रकूट उत्तर प्रदेश में है। माता का नाम क्या था, तो हुलसी था। पिता का नाम आत्माराम दुबे था। गुरु का नाम क्या था, नरहरि दास था। पत्नी का नाम क्या था, रत्नावली। रचनाएं उनकी क्या कौन कौन सी है, तो दो तीन चार जो रचनाएं आपको याद हो उसको लिख सकते हैं। रामचरितमानस, कवितावली, गीतावली, दोहावली आदि, ये इनके कुछ रचनाएं हैं। अब देखिए इनका कुछ संक्षिप्त परिचय लिखे हैं। संक्षिप्त परिचय लिखने के बाद उनका जीवन परिचय आपको लिखना है तो कैसे लिखेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखिएगा जीवन परिचय।
अब यहाँ पे हो गया जीवन परिचय, संक्षिप्त परिचय लिख देंगे फ्रेंड्स तो उनको क्या एग्जामिनर जो होगा संक्षिप्त परिचय को देख के ही समझ जाएगा कि आप जीवन परिचय कैसे लिखें, तुरंत नंबर देगा, पाँच नंबर आगे बढ़ जाएगा। ठीक है, देखिए जीवन परिचय लिखेंगे कैसे लिखेंगे, बहुत संक्षिप्त में लिखें। आप अपनी किताब में देखेंगे जीवन परिचय बहुत ज़्यादा लॉन्ग में दिया है, लेकिन आप सभी के लिए बहुत संक्षिप्त में जीवन परिचय लिखे हैं। तुलसीदास का जन्म चित्रकूट जिले के राजापुर नामक गांव में सन 1532 ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे और माता का नाम हुलसी था। मूल नक्षत्र में जन्म होने के कारण इनके माता पिता ने इन्हें त्याग दिया था। नरहरि दास ने इनका पालन पोषण किया था। काशी के शेष सनातन नामक विद्वान ने इन्हें वेदों, पुराणों आदि ग्रंथों का ज्ञान कराया था। ठीक है, इनका विवाह रत्नावली से हुआ था। इनका जीवन काशी के काशी, अयोध्या और चित्रकूट में अधिक व्यतीत हुआ। इनकी मृत्यु काशी के अस्सी घाट पर सन 1623 ईस्वी में हुई। तो इस तरह क्या करना है कि आपको जीवन परिचय संक्षिप्त में बताएं, पहले संक्षिप्त में लिखिए, फिर इसका जो जीवन परिचय लिखिए, फिर इनके कुछ प्रमुख जो रचनाएं हैं, रचनाएं लिखना बहुत ज़्यादा जरूरी है, इसलिए प्रश्न में दो नंबर तो सिर्फ रचनाएं पे मिलता है आपको। रचनाएं देखिए क्या है, रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली, दोहावली आदि। तो इस प्रकार से आप क्या कीजिएगा, जैसे बताएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में जीवन परिचय लिख के चले आइएगा। एग्जामिनर एक नंबर भी आपका नहीं काटता है, टोटल पाँच नंबर से जैसे बताएं इस प्रकार से लिख के आते हैं, टोटल पाँच नंबर इस पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपके सामने सातवां नंबर का प्रश्न है और इसका आंसर आप कैसे देंगे। देखिए, अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक जो इस प्रश्न पत्र पर ना आया हो आपको देना रहता है। ये टोटल दो नंबर का रहता है। देखिए इसका आंसर आप कैसे देंगे, पहले यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या सात और यहाँ पे श्लोक लिख रहे हैं तो श्लोक लिख दीजिएगा। अब जो श्लोक आपको याद हो, देखिए सबसे सिंपल आपके लिए श्लोक लिख के लाए, इससे आप जरूर याद कर लीजिएगा। ये इसके अलावा कोई दूसरा श्लोक याद है तो दूसरा श्लोक भी यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, देखिए सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित् दुख भाग भवेत्। इस तरह लिखेंगे तो आपको टोटल दो नंबर इस पर मिल जाता है। अगला प्रश्न देखिए आपसे, अगला प्रश्न कैसा बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाएगा। आठवां नंबर, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दे दीजिए, टोटल चार नंबर का। यहाँ संस्कृत में चार प्रश्न पूछता है, चार प्रश्नों में से सिर्फ दो का ही आंसर देना है। तो आपको देखिए यहाँ पे दो प्रश्नों का आंसर बताते हैं आपको, ये तीसरा नंबर, दूसरा नंबर और तीसरे नंबर का आंसर बताते हैं। बोर्ड के एग्जाम में लिखेंगे कैसे, यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या आठ, यदि सेकंड वाला कर रहे हैं तो यहाँ पे सेकंड लिखिएगा, यहाँ पे उत्तर लिखिएगा, यहाँ सेकंड नंबर डाल डाल दीजिएगा। यहाँ से पूछ रहा है आपसे कि भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, भारतीय संस्कृति का मूल क्या है, इस तरह पूछ रहा है तो इसका अर्थ लिखेंगे। देखिए कैसे आंसर देंगे, यहाँ पे आंसर लिखिएगा विश्वस्य स्रष्टा ईश्वर एक एव अस्ति इति भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति। इस तरह इसका आंसर संस्कृत में आप याद कर लीजिए, इसका आंसर देना रहता है। अगला प्रश्न है कि कुत्र मरणम मंगलम भवति, इसका आंसर देखिए संस्कृत में कैसे लिखेंगे, तो आप इस तरह प्रश्नोत्तर संख्या लिख लीजिएगा। यहाँ पे लिखिएगा उत्तर का सेकंड वाला, थर्ड वाला है थर्ड लिख लीजिएगा, तीसरा नंबर लिखिएगा वाराणस्याम मरणम मंगलम भवति, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस प्रश्न का आंसर इस प्रकार से आपको देना है। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न का आंसर आप कैसे देंगे। देखिए नौ नंबर का क्या है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। यानी कि देखिए यहाँ पे आपसे चार टॉपिक दिया है, इन टॉपिकों पे से किसी एक पर ही निबंध लिखना है। आप सभी के देखिए आतंकवाद कारण एवं निवारण, वृक्षारोपण, मेरा प्रिय कवि या नारी सशक्तिकरण, इन चारों में से किसी एक पर ही आपको निबंध बोर्ड के एग्जाम में लिखना है। टोटल नौ नंबर का है। यहाँ पे देखिए आपको पहले वाले प्रश्न जैसे आतंकवाद कारण एवं निवारण, इस पर निबंध आप बोर्ड के एग्जाम में आपको लिख के बताते हैं कि कैसे आप बोर्ड के एग्जाम में इस पर निबंध लिखेंगे। ठीक है, देखिए इस प्रश्न का यदि आपको निबंध लिखना है तो पहले लिखना कैसे है उसका तरीका जान जाइए। ठीक है, तरीका देखिए यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या नौ का फर्स्ट, यहाँ पे लिखिएगा निबंध और किस टॉपिक पर आप निबंध लिख रहे हैं उसको यहाँ पे लिखिएगा आतंकवाद कारण एवं निवारण डाल दीजिएगा, मतलब एग्जामिनर देखते ही समझ जाएगा कि इस पर आप निबंध लिखे हैं। यहाँ पे स्टार्टिंग में संकेत बिंदु लिख लीजिएगा। संकेत बिंदु का मतलब होता है कि कौन कौन से पॉइंट पर आप निबंध मतलब कौन कौन से आप हेडिंग बनाने वाले हैं, उन पॉइंटों के यहाँ पे संकेत बिंदु के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आतंकवाद के बारे में लिख रहे हैं तो आतंकवाद पर लिखना पड़ेगा आतंकवाद क्या है, आतंकवाद का प्रभाव क्या पड़ता है, आतंकवाद का आप निवारण कैसे करेंगे। फिर आप लिख सकते हैं हेडिंग के तौर पे कि क्या आतंकवाद का समाधान संभव है या आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है, निष्कर्ष। इसके अलावा जितने भी हेडिंग आपको याद दिमाग पे चढ़े उतना हेडिंग आप बना के लिख लीजिएगा बोर्ड के एग्जाम में। आपके जो इंपॉर्टेंट हेडिंग रहते हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट हेडिंग यहाँ पे लिखे हैं। पहले हेडिंग डालिएगा आतंकवाद क्या है। देखिए आतंकवाद के बारे में आप सभी पता है कि जो हिंसा करते हैं, कुछ सदस्य ऐसे होते हैं जो हिंसा करते हैं वो आतंकवाद के अंतर्गत आते हैं। इसको अपने शब्दों में लिखेंगे, आतंकवाद एक ऐसी समस्या है जिसमें संगठित या असंगठित सदस्य हिंसा करते हैं ताकि वे अपने राजनैतिक, सामाजिक, धार्मिक या आत्मघात उद्देश्यों को पूरा कर सकें। पहले हेडिंग डाल के उसको अपने शब्दों में इस तरह लिख लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए अगले हेडिंग देखिए कैसे डालेंगे आप बोर्ड के एग्जाम में हेडिंग। ठीक है, देखिए यहाँ पे अगला हेडिंग डालिएगा कि आतंकवाद का कारण क्या है। ठीक है, आतंकवाद का कारण जब आप हेडिंग डालेंगे तो इसको लिखेंगे कैसे, लिख लीजिएगा। आतंकवाद के कारण विभिन्न हो सकते हैं, जैसे कि राजनीतिक कारण हो सकता है, सामाजिक और आर्थिक असमानता, धार्मिक और जातिगत विवाद और भ्रष्टाचार, ये क्या होते हैं कि आतंकवाद के कारण होते हैं। फिर अगला हेडिंग बनाइएगा, आतंकवाद के प्रभाव क्या होते हैं, यानी आतंकवाद आपके देश में ज़्यादा हो रहा है तो उसका प्रभाव क्या पड़ेगा। तो ये देखिए, आतंकवाद के प्रभाव शामिल सुरक्षा समस्या, आर्थिक हानि, समाज में दुर्भावना शामिल हो जाती है। आर्थिक स्थिति हो गया, देश की सुरक्षा जो हो गया, सभी क्या प्रभावित होता है यदि आतंकवाद आपके देश में है तो। अगला देखिए, आतंकवाद का आप निवारण कैसे कर सकते हैं? तो आतंकवाद का निवारण कर सके प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक सदस्य, जितने भी सदस्य देश में रह रहे हैं उनको क्या किया जाए, शिक्षित किया जाए और आतंकवाद के बारे में बताया जाए। देखिए यहाँ पे लिखेंगे, हेडिंग बना लेंगे, आतंकवाद का निवारण। आतंकवाद के निवारण के उपाय में शिक्षा, समाज और आर्थिक सुधार, सुरक्षा सुदृढ़ करना चाहिए। जो बताएं वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है। अगला हेडिंग डालेंगे कि क्या आतंकवाद का समाधान संभव है? तो यहाँ लिखेंगे हाँ। कैसे होगा आतंकवाद का संभव? आतंकवाद का समाधान संभव है, लेकिन यह एक कठिन प्रक्रिया है जो सामाजिक, राजनैतिक, आर्थिक सुधार, ठीक है, आर्थिक सुधार की आवश्यकता है। अब अगला हेडिंग बना लेंगे, आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको पता रहेगा तो लिखिएगा, अन्यथा आप इस हेडिंग को मत बनाइएगा। 21 मई को आतंकवाद दिवस मनाया जाता है। बस इतना, जितना अधिक से अधिक आप निबंध पे हेडिंग बना के लिखेंगे उतना ही आपको अच्छे नंबर मिलता है, ठीक है। आपके सामने अगला हेडिंग बनाएंगे कि लास्ट में इसका निष्कर्ष लिख लेंगे कि इसका निष्कर्षण कैसे, मतलब इसका निष्कर्ष क्या है आपका। तो यहाँ पे देखिए लिखेंगे, आतंकवाद एक भयानक समस्या है जिसे समाज और सरकार को मिलकर समाधान करना होगा। शिक्षा, सामाजिक सुधार, सुरक्षा और सहयोग से हम इस महामारी से निपट सकते हैं। तो देखिए जितनी हेडिंग बताएं इन हेडिंगों को तैयार कर लीजिएगा। इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में कॉपी को लिख के चले आइएगा। आपको हंड्रेड परसेंटेज गारंटी देते हैं कि जैसे बताएं, यदि इस प्रकार से आंसर आप बोर्ड के एग्जाम में देते हैं तो सत्तर नंबर के पेपर में आपको अड़सठ नंबर हिंदी में एकदम मिल जाएगा। एक नंबर भी नहीं कट एग्जामिनर काटते हैं, ठीक है। एक दो नंबर हो सकता है कि कहीं पे मिस्टेक होने की वजह से कट जाए, लेकिन आपको पूरा अड़सठ नंबर एकदम सटीक मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको जितने भी 2024 के लिए वायरल पेपर है सभी का आपको हल करा रहे हैं। उन पेपरों को जाके आप जरूर देखिए, उन पेपरों का जो हल है आप प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं। प्रत्येक सब्जेक्ट का संपूर्ण हल आप सभी को कराए हैं, ठीक है, तो आप उसको जाके जरूर देखिए। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।